मैं हूँ क्राइम मदारी आखिर कौन है डियस्पी का असल हत्यारा डंपर चालक खनन, माफिया, प्रशासन की मिली भगत या राजनीती की सरपरस्ती आखिर किसके संद्रक्षन में फलफूल रहा है अवैद खनन का धंदा कौन देगा जवाब और कैसे लगेगा इस अवैद धंदे परंकुष नुहु जिला के पचगाव से सटा ये वही अरावली पहाडी छेत्रा है जहां मंगलवार को अवैद खनन माफियाओं ने ताउडू के डियस पी सुरेंदर सिंग्डी टंपर से कुचल कर निर्मम हत्या कर दी हत्या के पाद मची अफ्रा तफ्री और शासन प्रशासन वादे दावे और बाते करने में जुटा है अपनी पुलिस जी ने भी कुची समय बाद डियस पी को ट्रक से कुचल कर मोत के घाट उतारने वाले ट्रक ट्राइवर सबीर उर्फ मित्तर उसके साथ ही इककर और आज जाबी दुर्फ बिल्ला को भी कर लिया है गिरफतार जिन से अब पुचता चल रही है पुलिस की दस्टी में लगातार संभाविक ठिकानों पर कर रही है चापे मारी ताकि इस हत्याकान में शामिल कोई भी आरोपी बच ना पाए उमीद है सब पकड़े भी जाएंगे लेकिन सवाल अभी भी एहम है कि आखिर कोन है डी एस पी का असल हत्यारा अब क्राइम मदारी को तो सीधी सीधी बात आती है कि जब कोई बड़ी दुगहटना होती है तो सासन और परसासन ही नहीं स्थानिये नेता जनपरतिनी धीवी बड़ी बड़ी बाते करने में पीछे नहीं रहते लेकिन कुछ समय बाद मामला ठंडा पड़ते ही इस्थिती वही ढाक के तीन पात वाली बनती है अब डियस पी हत्याकान में आखिर कौन देगा जवाब कि डियस पी का अफ्रल हत्यारा कौन है पुलिस की गिरफ्त में आया डंपर चालक खनन माफिया प्रशासन की मिली भगत है या फिर राजनीती की सरपरस्ती पुलिस की गिरफ्त में आया डंपर चालक शुरुआती पूचताच में बोलता है कि उसकी ऐसी कोई मन्शा नहीं थी तो फिर कैसे दिन दाहाडे कुचल डाला डियस पी को ये बड़ा सवाल है इस हत्याकांड में एक बात यह भी चर्चा का विशे बनी है कि जब डियस पी साहब के साथ गनमाईन था तो उसने क्यों नहीं दिखाई गोली चलाने की हिम्मत क्यों नहीं ट्रक को रोक पाए बाद में ही क्यों मुठ बेड में पकड़ा गया ट्रक क्लीनर इकर ये कई ऐसे जोलंत स्वाल हैं जिनके जवाब अभी तक नहीं मिले और ये सवाल इस हत्याकांड को और पेचीदा बनाने के लिए काफी है क्योंकि डियस पी की हत्या करना केवल ट्रक ड्राइवर की हिम्मत तो नहीं हो सकती क्योंकि पुलिस और प्रसासन से खनन माफियाओं की मिली भगत के किस से पहले से ही जग जाहिर है तो फिर किसका था इशारा तो लीजिये सुनाता हूँ सिलसले वारी सत्याकांड की कहानी इस संसरी खेजवारदात के बार पूरे छेत्र को पुलिस चावनी में तबदील कर दिया गा आई जी एस पी ही नहीं डी जी पी पी के अग्रवाल भी पहुचे नुहूं डी जी पी ने साफ कहा आरोपियों को किसी सूरत में बक्षा नहीं जाएगा क्या है तरह नहीं जाएगार प्रवाल भाट पर रिमित्र कर दियूदील के जी तरह रहाएगार प्लाप प्रवाल भी कर दिए जी हुची आप में प्रवाल भी जाएगार प्रवाल खैर पुलिस जी भी पूरी हरकत में रही और कुछी देर बाद ड्रक के क्लीनर इकर को मुठ भेड के बाद दर्दबोचा यही नहीं डियस्पी सुर्ण सिंग की हत्या के मुख्या रोपी डंपर चालक सभी रूट मित्र को भी राजस्थान के भरतपुर जिला के गाउं गनगोरा से इंस्पेक्टर नरेश यादो के नेतरतों में नुहू क्राइम ब्रांच की टीम ने अगले दिन ही कर लिया अरेस्ट और आज क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर नरेश यादव ने मुख्य आरोपी डंपर चालक के एक मददगार जाबी दुर्फ बिल्ला को भी किया है गिरफ्तार और इनकी खंगाली जा रही है कंडली देराथी मुख्य आरोपी के अरेश्ट होने के बाद स्पी नुहु बरुन सिंग्ला ने मीडिया को दी थी जानकारी नुहु जिले की अरावली में अवैद खंण बे रोक टोक जारी है पुलिस डाइरी के मुताब एक वर्स 2006 से अभी तक 86 ऐसे मामले सामने आए जिसमें पुलिस का खंण माफिया ने सीधे तोर पर मुकाबला किया लेकिन हालात ये हैं कि नुहु जिला में खंण विभाग का कोई ओफिस तक नहीं है 20 साल पहले सूप्रीम कोट पे आदेश पे बंद हुए खंण को रोक पाने में तमाम विभाग पूरी तरह से नाकाम साबित हुए है यही वज़े है कि खंण माफिया जिला के रहना धुलावट पचगाउ सलाका मलाका चहलका पड़कानु मुद्दीन खानपुर मरोडा पला टपकड़ा बरका बसई सील खोर मेवली आदी छेत्रों में पूरी तरह सक्रिये है तो साहबाल डियेसपी सुरेंदर सिंग हत्याकान में तीन आरोपी पकड़े गए सरकार ने तुरंत लीपा बोती स्कीम लागू कर डियेसपी को शहीद का दरजा परिजन को नोकरी और एक करोड की आर्थिक सहायता की करदी घोशना नयाईक जाच भी होगी लेकिन कौन ढूडेगा डियेसपी के असल हत्यारे को शहीद का दरजा घोशनाओं की चाशनी और घड़ियाली आसू यहाँ सब कुछ है लेकिन चरूरत है ये सुनिश्चित करने की कही वैर्थ न चली जाए डियेसपी की शहादत वर्षों से चल रहे अवैद खनन पर अंकुष ही डियेसपी सुरेंद्र सिंग के प्रती सची श्रदांजली होगी तो देखना होगा कि क्या लग पाएगा अवैद खनन के खेल पर अंकुष तो करिए इंतजार और देखते रहिए क्राइम मदारी क्राइम मदारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन जरू दबाएगा ताकि अपराज की कोई खबर आपसे शूट न पाएगा